हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। इस वीडियो में हम बात करेंगे परीक्षा धाम पब्लिकेशन की मध्य प्रदेश पटवारी परीक्षा हेतु panchayati raj एवं ग्रामीण अर्थव्यवस्था से संबंधित पुस्तक की, जिसमें से इस वीडियो में हम देखेंगे भारत के प्रमुख खनिजों को। तो चलिए शुरुआत करते हैं कोयला से। दोस्तों, भारत में सर्वाधिक कोयला दामोदर नदी घाटी में पाया जाता है। भारत में कोयला गोंडवाना चट्टानों में पाया जाता है। दोस्तों, भारत में चार प्रकार का कोयला पाया जाता है, एंथ्रेसाइट, लिग्नाइट, बिटुमिनस एवं पीट। भारत में कोयले की सबसे बड़ी खान रानीगंज पश्चिम बंगाल में स्थित है। दोस्तों, भारत में एंथ्रेसाइट कोयला जम्मू कश्मीर के कालाकोट में पाया जाता है। भारत में लिग्नाइट कोयला तमिलनाडु राज्य में पाया जाता है। अब हम बात करते हैं लोहा की। तो दोस्तों, भारत में चार प्रकार के लौह अयस्क पाए जाते हैं, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट एवं सिरेडाइट। दोस्तों, भारत का लौह अयस्क उत्पादन में चौथा स्थान है। बैलाडीला जो कि छत्तीसगढ़ में है, भारत की सबसे बड़ी लौह अयस्क की खान है। अब हम बात करेंगे तांबे की। दोस्तों, तांबा उत्पादन में भारत का विश्व में छठवां स्थान है। भारत में सर्वाधिक तांबा उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है। दोस्तों, राजस्थान का खेतड़ी और मध्य प्रदेश का मलाजखंड तांबा उत्पादन के लिए विख्यात है। अब हम चर्चा करते हैं मैग्नीज की। दोस्तों, मैग्नीज उत्पादन में भारत का विश्व में छठवां स्थान है। मैग्नीज भारत के धारवाड़ चट्टानों में पाया जाता है। मध्य प्रदेश का भरवेली क्षेत्र मैग्नीज के लिए प्रसिद्ध है। अब हम चर्चा करते हैं बॉक्साइट की। दोस्तों, बॉक्साइट उत्पादन में भारत का विश्व में पांचवा स्थान है। भारत में बॉक्साइट उत्पादन में उड़ीसा का प्रथम स्थान है। बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है। अब हम देखेंगे सोने को। तो दोस्तों, भारत में सर्वाधिक सोना कर्नाटक में उत्पादित किया जाता है। सोने की कोलार खानें कर्नाटक में स्थित हैं, जो कि सोना उत्पादन के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। 2022 में बिहार के जमुई जिले के करमटिया क्षेत्र में सोने के भंडार प्राप्त हुए हैं।
अब हम बात करते हैं हीरे की। दोस्तों, भारत में सर्वाधिक हीरा उत्पादन मध्य प्रदेश राज्य में होता है। दोस्तों, हिनौता पन्ना, अंगूर छतरपुर व मझगवां सतना मध्य प्रदेश के प्रमुख हीरा उत्पादन क्षेत्र हैं। अब हम देखेंगे संगमरमर को। दोस्तों, भारत में सर्वाधिक संगमरमर का उत्पादन राजस्थान में होता है। राजस्थान के मकराना क्षेत्र, जो कि नागौर जिला में स्थित है, भारत का सबसे बड़ा संगमरमर उत्पादक क्षेत्र है। मकराना संगमरमर ताजमहल व विक्टोरिया मेमोरियल कोलकाता में प्रयोग किया गया था। हाल ही में अयोध्या के राम मंदिर निर्माण में मकराना संगमरमर का प्रयोग किया जा रहा है। अब हम चर्चा करेंगे दोस्तों नमक के बारे में। भारत में सर्वाधिक नमक का उत्पादन गुजरात में होता है। भारत में केंद्रीय नमक अनुसंधान केंद्र भावनगर गुजरात में स्थित है। दोस्तों, आपको ये सारे फैक्ट्स ध्यान रखने हैं। अभी तक हमने जितने भी वीडियोस आपके लिए बनाए हैं, उन वीडियोस में जितने भी तथ्य आपके लिए बताए गए हैं, उन सारे तथ्यों को आपको अपने दिमाग में रखने की कोशिश करनी है। दोस्तों, भारत में सेंधा नमक का उत्पादन मंडी, जो कि हिमाचल प्रदेश में है, होता है। भारत में सबसे बड़ा नमक उत्पादन क्षेत्र सांभर झील है। दोस्तों, सांभर झील राजस्थान में है। अब हम चर्चा करते हैं परीक्षा उपयोगी तथ्यों की। दोस्तों, भारत में चांदी का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान में होता है। चांदी, सीसा व जिंक सामान्यतः एक साथ मिश्रित रूप में पाए जाने वाले जुड़वा धातु होती हैं। भारत में टंगस्टन का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान में होता है। टिन को कैसीटेराइट भी कहा जाता है। भारत में सर्वाधिक टिन उत्पादन छत्तीसगढ़ राज्य में होता है। भारत में सर्वाधिक चूना पत्थर उत्पादन आंध्र प्रदेश में होता है। संगमरमर चूना पत्थर के कायांतरण से बनता है। भारत में सर्वाधिक अभ्रक उत्पादन आंध्र प्रदेश राज्य में होता है। भारत में सर्वाधिक यूरेनियम उत्पादन झारखंड में होता है। जादूगोड़ा झारखंड में स्थित प्रसिद्ध यूरेनियम की खान है। भारत में सर्वाधिक थोरियम उत्पादन केरल राज्य में होता है। दोस्तों, थोरियम मोनोजाइट एवं एल्मेनाइट से प्राप्त किया जाता है। भारत की सबसे प्राचीन तेल रिफाइनरी डिगबोई असम में स्थित है। दोस्तों, भारत में सबसे बड़ी तेल रिफाइनरी वर्तमान समय में जामनगर महाराष्ट्र में स्थित है। दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी प्रस्तावित तेल रिफाइनरी रत्नागिरी महाराष्ट्र में प्रस्तावित है। ओमान देश की सहायता से स्थापित तेल रिफाइनरी बीना मध्य प्रदेश में आगासौद नामक स्थान पर स्थापित की गई है। भारत की पहली एथेनॉल जैव रिफाइनरी भटिंडा पंजाब में है। अब हम चर्चा करते हैं खनिज उत्पादन की दृष्टि से अग्रणी राज्य 2020-21 के संदर्भ में।
तो दोस्तों, तांबा उत्पादन में प्रथम स्थान पर मध्य प्रदेश है। प्रमुख उत्पादक क्षेत्रों में मलाजखंड, बालाघाट एवं खेतड़ी राजस्थान शामिल है। लौह अयस्क में प्रथम स्थान पर उड़ीसा है। प्रमुख क्षेत्रों में बादामगढ़ पहाड़ उड़ीसा में एवं बैलाडीला क्षेत्र छत्तीसगढ़ में स्थित है। मैग्नीज उत्पादन में प्रथम स्थान मध्य प्रदेश का है एवं भरवेली बालाघाट जो कि मध्य प्रदेश में है, प्रमुख मैग्नीज उत्पादक क्षेत्र है। सोना उत्पादन में प्रथम स्थान कर्नाटक राज्य का है। दोस्तों, कोलार जो कि कर्नाटक में स्थित है, प्रमुख सोना उत्पादक क्षेत्र है। चांदी उत्पादन में प्रथम स्थान राजस्थान का है। जावर राजस्थान में प्रमुख चांदी उत्पादक क्षेत्र है। जस्ता में प्रथम स्थान राजस्थान का है। जावर राजस्थान में यह पाया जाता है। टंगस्टन में भी राजस्थान प्रथम स्थान पर है। डेगाना राजस्थान में टंगस्टन पाया जाता है। टिन उत्पादन में छत्तीसगढ़ प्रथम है। दांतेवाड़ा छत्तीसगढ़ प्रमुख टिन उत्पादक क्षेत्र है। दोस्तों, बॉक्साइट उत्पादन में उड़ीसा प्रथम स्थान पर है एवं प्रमुख बॉक्साइट उत्पादक क्षेत्र में कोरापुट जो कि उड़ीसा में स्थित है आता है। संगमरमर उत्पादन में प्रथम राजस्थान है। मकराना राजस्थान प्रमुख क्षेत्र है। अभ्रक उत्पादन में प्रथम आंध्र प्रदेश, नेल्लोर आंध्र प्रदेश एवं कोडरमा झारखंड प्रमुख अभ्रक उत्पादक क्षेत्र है। यूरेनियम में प्रथम स्थान पर झारखंड है। जादूगोड़ा खान झारखंड की प्रसिद्ध यूरेनियम खान है। थोरियम केरल थोरियम में प्रथम स्थान पर है। पलक्कड़ व कोल्लम केरल प्रमुख थोरियम उत्पादक क्षेत्र है। कोयला उत्पादन में प्रथम स्थान पर छत्तीसगढ़ है। तलचर उड़ीसा एवं रानीगंज पश्चिम बंगाल प्रमुख कोयला उत्पादक क्षेत्र हैं। अब हम चर्चा करते हैं लिग्नाइट कोयला की। लिग्नाइट कोयला में प्रथम स्थान पर तमिलनाडु आता है एवं नेवेली तमिलनाडु प्रमुख लिग्नाइट उत्पादक क्षेत्र है। एंथ्रेसाइट कोयला में प्रथम स्थान जम्मू कश्मीर का है एवं कालाकोट जम्मू कश्मीर प्रमुख एंथ्रेसाइट कोयला उत्पादक क्षेत्र है। दोस्तों, बिटुमिनस कोयला में झारखंड प्रथम स्थान पर है एवं झरिया झारखंड प्रमुख बिटुमिनस कोयला उत्पादक क्षेत्र है। हीरा उत्पादन में प्रथम स्थान पर मध्य प्रदेश है एवं हिनौता पन्ना प्रमुख हीरा उत्पादक क्षेत्र है। प्राकृतिक गैस में प्रथम स्थान पर असम आता है। कच्चे तेल में प्रथम स्थान पर राजस्थान है एवं बाड़मेर प्रमुख कच्चा तेल उत्पादक क्षेत्र है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको हमारे द्वारा बनाए जाने वाले वीडियोस आपके एग्ज़ाम की तैयारी में किसी भी प्रकार की सहायता करते हैं तो कृपया हमारे वीडियोस को लाइक करें, ऐसे व्यक्तियों तक शेयर करें जिनको हमारे वीडियोस से लाभ हो सकता है। दोस्तों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आने वाले समय में जितने भी वीडियोस हमारे द्वारा बनाए जाते हैं उनके नोटिफिकेशन आपको समय पर प्राप्त हो जाए।
दोस्तों, नीचे चार पुस्तकें दी हुई हैं जो आपके आसपास नज़दीकी बुक स्टोर पर आपको आसानी से मिल जाएंगी। इनमें से दो पुस्तकों को हम ऑलरेडी अपने वीडियोस के माध्यम से कवर करा चुके हैं। वस्तुनिष्ठ प्रश्न वाली पुस्तक में तीन चार वीडियोस और आना बाकी है, यह पुस्तक भी कंप्लीट हो जाएगी। यदि आप चाहें तो हम यूनिट सेवन एवं यूनिट टेन MPPSC के लिए भी आपके लिए वीडियोस के माध्यम से यह पुस्तक ला सकते हैं। आप कमेंट करके हमें बताएं तो आने वाले दिनों में हमारे द्वारा यह पुस्तक भी आपके लिए लाई जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप telegram एवं इंस्टाग्राम की लिंक प्राप्त कर सकते हैं एवं इनसे भी जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों, फिर लगातार हमारे साथ जुड़े रहें, सीखते रहें, तब तक ना रुकें जब तक कि आपको आपकी मंजिल प्राप्त नहीं हो जाती। धन्यवाद।